पे एक ऐसे IPO stock के बारे में बात कर रहे हैं जहां पे ये एरोस्पेस और डिफेंस सेक्टर में काम करता है और इसका पूरा रिव्यू करने वाला हूं, जिसका फिलहाल IPO आना वाला है जो कि 24 से लेकर 27 सितंबर के बीच आने वाला। और इसमें इन्वेस्टमेंट की बात करें और इस कंपनी के बारे में जानते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट जानते हैं, उसके बाद डिसाइड करेंगे इसमें IPO लेना है या नहीं। फिलहाल के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले चलते हैं कंपनी पे। कंपनी पर एक नज़र डालने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं गाइस, इस कंपनी का नाम है TechEra Engineering Indian limited, is the manufacturing design and supplier. मतलब ये मैन्युफैक्चरिंग भी करता है, डिजाइन भी करता है, सप्लायर भी करता है और किस किस का करता है मैं आपको डिफरेंस बता देता हूँ। यहाँ पर देखते हैं एरोस्पेस लिखा हुआ, डिफेंस सेक्टर लिखा, मतलब ये सारे चीज़ के काम करता है। और यहाँ पर देख सकते हैं रिपेयर और मेंटेनेंस भी करता है, MRO company का, इक्विपमेंट, ग्राउंड सपोर्ट सिस्टम, ये सारे वर्क करते हैं। आप यहाँ पर डिटेल में पूरा पढ़ सकते हैं और खुद से रिसर्च भी कर सकते हैं। और इस कंपनी की लॉन्च की बात करें तो यहाँ पर कब स्टार्ट हुआ, 2018 में स्टार्ट हुआ और यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें फाइनेंशियल की बात करें उसके बाद आपको बताऊंगा लेना है या नहीं। यहाँ पर देख सकते हैं रेवेन्यू की बात करें 2022 का है, 23 का है, 24 का, जो कि काफ़ी अच्छा रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है और यहाँ पर काफ़ी अच्छा दिख रहा, देख रहे हैं पोर्टफोलियो काफ़ी इंक्रीज हुआ। और टोटल एसेट की बात करें तो यहाँ पर एसेट भी काफ़ी इंक्रीज हो रहा है। कंपनी फिलहाल छोटा है लेकिन फिर भी ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छा जा रहा है, 22 का है, 23 का है, 24 का। और प्रॉफिट में नज़र डालते हैं, इसके बाद देखते हैं गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉफिट 2022 में माइनस में रहा, मतलब 6 करोड़ माइनस में रहा। और 23 में 1 करोड़ प्रॉफिट हुआ और 24 में यहाँ पर देख सकते हैं, लेकिन प्रॉफिट उतना नहीं हो रहा, लेकिन फिलहाल कंपनी चल रहा है। तो और यहाँ पे बात करें किस बात की, इशू साइज की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं 35 करोड़ है, 36 करोड़ के आसपास है। और यहाँ पर प्राइस रेंज 70 से 80 रुपये मिलेगा। और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की बात करें 1,20,000 होगा। और यहाँ पे लॉट साइज की बात करें तो 1600 है। अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ये कोई टिप्स नहीं है, बस IPO का स्टॉक आया था इसमें मैं रिव्यू करता हूँ। फिलहाल के लिए आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।